जब तक बड़े लोगों के बच्चे इन स्कूलों में नहीं पढ़ेंगे, हम चाहे जितना भी उसमें पैसा पिला दें, वह एजुकेशन का सिस्टम जो सरकारी सिस्टम है वह निश्चित रूप से ठीक नहीं होगा।
आप इस बात को
जब ये गांव गरीब के बच्चे यह जानेंगे कि हमारे लिए चपरासी बनने का पढ़ाई और अपने बच्चों को बड़े पदों पर ले जाने का पढ़ाई पढ़ाया गया, हमको दमित किया गया, तो आज उग्रवादी पहाड़ों में जंगलों में खोजे जाते हैं। कल हर बड़े लोगों के दरवाज़ा के बगल में उग्रवादी मिलेंगे। इसे सावधान रहने की ज़रूरत है।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। आज बात हम करते हैं बिहार के 12 करोड़ लोगों के लिए, उन 12 करोड़ लोगों के लिए जो चाहते हैं कि उनके बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ें। और होगा कैसे जब एक IAS-IPS के बच्चे और एक रिक्शा ठेला चलाने वाले के बच्चे एक ही विद्यालय में पढ़ेंगे, शिक्षा ग्रहण करेंगे, तो आपको नहीं लगता है कि शिक्षा का जो स्तर है काफ़ी ऊंचा जाएगा? जो इक्वल एजुकेशन की बात होती है, एजुकेशन की जो क्वालिटी है वो भी सुधरेगी और सबको बराबर शिक्षा मिलेगी। पटना उच्च न्यायालय ने भी शिक्षा विभाग से ब्यौरा मांगा है कि बताइए बिहार के कितने IAS-IPS के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं, जहां पर आम रिक्शा चलाने वाले, ठेला चलाने वाले के बच्चे पढ़ते हैं या आम जो गरीब तबके के लोग हैं उनके बच्चे पढ़ते हैं, क्या सभी एक साथ पढ़ रहे हैं? नहीं। इससे जस्टिफाई क्या हो पाएगा कि बिहार में शिक्षा की जो व्यवस्था है कितनी अच्छी है? नवल किशोर यादव शिक्षकों के नेता हैं, बिहार विधान परिषद में आप उपनेता हैं। सीधी बात हम आपसे आज करेंगे, कोई इंटरव्यू नहीं, कुछ नहीं। बिहार में जो शिक्षा व्यवस्था है इसको लेकर कई बार सवाल खड़े होते हैं, लेकिन अब जब उच्च न्यायालय ने कहा है, आपने भी कई बार अपने सदन के भाषण के दौरान इन बात को उठाया है, तो क्या लगता है ये बदलाव कैसे होगा, क्या चाहिए, हो रहा है या नहीं?
<clears throat> मैंने आज जो मैंने उच्च न्यायालय का टिप्पणी अखबार में पढ़ा और जो निर्देश दिया है वह अद्वितीय है। ये यही बात मैंने कई बार सदन में कहा, जब सरकार कहती है और सरकार कर भी रही है और सरकार बड़े स्केल पर पैसा भी खर्च कर रही है, शिक्षकों की बहाली भी कर रही है, स्कूल के भवन भी बना रहे हैं, तो फिर आखिर इस राज्य के संचालन करने वाले जो राज्य के शिक्षा को संचालन करते हैं, जो राज्य को संचालित करते हैं, उन नौकरशाहों के बच्चे, अधिकारियों पदाधिकारियों के बच्चे, राजनेताओं के बच्चे क्यों नहीं पढ़े? और जब तक बड़े लोग इस स्कूल से इत्तेफाक नहीं रखेंगे, जब तक बड़े लोगों के बच्चे इन स्कूलों में नहीं पढ़ेंगे, हम चाहे जितना भी उसमें पैसा पिला दें, वह एजुकेशन का सिस्टम जो सरकारी सिस्टम है वह निश्चित रूप से ठीक नहीं होगा।
आप इस बात को मानते हैं कि शिक्षा व्यवस्था तभी ठीक होगी जब IAS-IPS के बच्चे और एक मध्यम परिवार का बच्चा या जो निम्न घर से आता है उनका बच्चा एक स्कूल में पढ़ेगा?
हम कृष्ण और सुदामा के परंपरा के लोग हैं। कृष्ण भी राजपुत्र थे, जिस आश्रम में पढ़ते थे, सुदामा भी एक निर्धन पुत्र वहीं पढ़ता था और उसकी दोस्ती का मिसाल पूरे दुनिया और संस्कृति में दी जाती है। एक लगाव बढ़ता है।
बड़े लोगों के बच्चों से छोटे लोगों के बच्चे कुछ सीखते हैं, छोटे लोगों के बच्चे से बड़े लोगों के बच्चे कुछ सीखते हैं। और जब बड़े लोगों के बच्चे स्कूल में जाएंगे, चाहे वो राजनेता हो, नौकरशाह हो, तो निश्चित रूप से बड़े लोगों का भी उस पर नज़र रहेगा। अभी वो एक्सपेरिमेंट का साधन हो गया है। सारे लोग कहते हैं मैं उसको ठीक करना चाहता हूँ, मैं उसको ठीक कर दिया, तो ठीक कर दिया तो हम लोगों को अपने बच्चों को पढ़ाने में कहाँ दिक्कत है? पढ़ाना चाहिए, उसमें ले जाना चाहिए।
मतलब आप आगे ये बात भी मानते हैं कि नौकरशाह के साथ जो मंत्री नेता हैं उनके बच्चे भी पढ़े उसमें?
निश्चित रूप से जो राज्य सरकार के खजाने से डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो पैसा प्राप्त करते हैं, उन तमाम लोगों के बच्चों को बाध्यकारी होनी चाहिए सरकारी स्कूलों में, सरकारी कॉलेजों में, सरकारी विश्वविद्यालयों में पढ़ने का। यही नहीं, जिनके बच्चे विश्वविद्यालयों में जो कुलपति भी वही बने जिनके बच्चे विश्वविद्यालय में पढ़ते हैं, महाविद्यालय में, सरकारी महाविद्यालय में, विश्वविद्यालय में हमारे बच्चे नहीं पढ़ेंगे और हम कुलपति बन के सिर्फ घूम घूम के लूटते रहेंगे। एकदम प्रतिबंध होना चाहिए और राज्य सरकार को इसके सहमति के साथ पटना उच्च न्यायालय के जो ये निर्देश आया है उसके सहमति के साथ जानी चाहिए। क्योंकि राज्य में अगर किसी राज्य का विकास और ग्रोथ का मामला उठता है तो शिक्षा सबसे आगे के पायदान पर है।
नहीं, मतलब इसका मतलब आप समझ रहे हैं ना कि बिहार में शिक्षा व्यवस्था ठीक नहीं है या उसे सुधारने के लिए कवायद की जा रही है।
ठीक रहता तो माननीय उच्च न्यायालय क्यों टिप्पणी करते? ठीक नहीं है इसीलिए उच्च न्यायालय ने टिप्पणी किया है, वो निर्देश दिया है। और यही नहीं, इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने भी इससे पहले उत्तर प्रदेश में एक केस में कोर्ट किया था कि सरकारी विद्यालयों में सरकारी पैसा प्राप्त करने वाले, सैलरी प्राप्त करने वाले तमाम बड़े लोगों के बच्चे, अधिकारियों, पदाधिकारियों और राजनेताओं के बच्चे पढ़ें, और यह ट्रेंड चल गया है। निश्चित रूप से राज्य सरकार को मैं आग्रह करूंगा कि इस पर पहल करनी चाहिए।
ऐसा हो सकता है नवल किशोर ये कहीं सपना तो नहीं दिखा रहे हैं, ऐसी बातें कह रहे हैं, क्योंकि हाँ हाईकोर्ट ने टिप्पणी की है तो ऐसा हो सकता है।
अगर ऐसा नहीं हुआ तो आने वाला कल में जब ये गांव गरीब के बच्चे यह जानेंगे कि हमारे लिए चपरासी बनने का पढ़ाई और अपने बच्चों को बड़े पदों पर ले जाने का पढ़ाई पढ़ाया गया, हमको दमित किया गया, तो आज उग्रवादी पहाड़ों में, जंगलों में खोजे जाते हैं, कल हर बड़े लोगों के दरवाज़ा के बगल में उग्रवादी मिलेंगे। इसे सावधान रहने की ज़रूरत है।
देखिए, सावधान रहने की ज़रूरत है। हमने आसान भाषा में ही बातचीत की और ये समझने की कोशिश की कि ऐसा करना ही होगा तभी भविष्य उज्जवल होगा उन बच्चों का जो निर्धन है, जो गरीब परिवार से आते हैं और जो बड़े अफसर शाह हैं, नौकर शाह हैं, नेता हैं, मंत्री हैं, उनके बच्चे भी जब घुलेंगे मिलेंगे तभी समाज का उत्थान हो पाएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। देखते हैं शिक्षा विभाग क्या जवाब देता है पटना हाईकोर्ट को और आने वाले समय में क्या कुछ डेटा निकल के आते हैं, क्या कुछ बदलाव बिहार में देखने को मिलता है। धन्यवाद।